Hello everyone, welcome to my YouTube channel. तो आज हम बात करेंगे बीएड के एग्ज़ाम का जो पेपर होता है उसका पेपर में जो क्वेश्चन आते हैं उसका क्या पैटर्न रहता है, मार्क्स कैसे डिवाइड होते हैं, कितने मार्क्स का क्वेश्चन पेपर आता है हमारा bEd first year का। फर्स्ट ईयर का भी देखेंगे और सेकेंड ईयर का भी देखेंगे। तो दोनों ईयर के पेपर हम देखेंगे किस तरीके से आते हैं और कितने करने होते हैं और मार्क्स कैसे डिवाइड रहते हैं इसमें। तो चलिए, बाकी आपको फर्स्ट ईयर का सिलेबस देखना है तो भी वीडियो बनी हुई है, उसका सिलेबस की क्या क्या पैटर्न है, कितना पेपर आता है और कित पेपर में क्या क्या कंटेंट है, सभी कुछ मैंने वन बाय वन एक paper first second second third सभी कुछ उसका डिटेल में मैंने वन बाय वन जो वीडियो है बनाई हुई है, तो आप उसे भी देख सकते हैं। यदि सिलेबस देखना है आपको फर्स्ट ईयर का और सेकंड ईयर का देखना है तो उसे भी मैंने बताया हुआ है, प्लेलिस्ट दी हुई है, तो आप डिटेल में उसे देख सकते हैं। और कंटिन्यू बीएड से रिलेटेड कोई भी इंफॉर्मेशन लेने के चैनल से जुड़ सकते हैं। और रही बात आपकी क्वेश्चन को आंसरिंग को किस तरीके से करें, तो इस चैनल के थ्रू आप उसे भी आ, प्राप्त करेंगे। तो कंटिन्यू इस चैनल से जुड़े रहें। और बीएड का कोई भी मतलब सीसीएस यूनिवर्सिटी यदि आपकी है और आपने एडमिशन लिया है अभी या आप लेना चाहते हैं तो इस चैनल से जुड़े रहिए। कंटिन्यू मैं इसमें इस चैनल के थ्रू आपको क्वेश्चंस के आंसर शॉर्ट मिनी शॉर्ट जो शॉर्ट दो नंबर के आते हैं और एक चार नंबर का आता है क्वेश्चन और एक सोलह नंबर के क्वेश्चन आते हैं। तो तीन जो पैटर्न है ये फॉलो करता है आपका बीएड, ठीक है। तो इसमें थ्री टाइप्स के क्वेश्चन आते हैं, आपको वो क्वेश्चन के आंसर कैसे और कितने पेज के करने हैं सभी कुछ हम जानेंगे। प्लस आप इसी चैनल से जुड़े रहें तो आपको आ, आगे ये भी जानकारी मिलेगी, क्वेश्चन के आंसर भी मैं करवाऊंगी कि आपको कौन-कौन से क्वेश्चन जो बहुत इंपॉर्टेंट हैं, जो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पॉर्टेंट है और एग्जाम में पूछे भी गए हैं, उन्हें भी हम सॉल्व करेंगे, जिससे हमारे जो मार्क्स हैं अच्छे प्राप्त कर सकें, ठीक है। तो इंक्रीज़ हो डिक्रीज़ ना हो, तो इसके लिए हमें उसके लिए प्रैक्टिस करनी होगी। ओके, तो चलिए हम देख लेते हैं कि पैटर्न क्या है। तो पैटर्न इसका जो है आपका, जैसा कि मैंने बताया थ्री बेस हैं इसके। देखिए one section B three C sorry C, तो ये सेक्शन जो है थ्री सेक्शन में डिवाइड है। आपके जो क्वेश्चन के टाइप्स रहेंगे थ्री टाइप्स के क्वेश्चन आएंगे इसमें। आपका एक रहेगा जो रहेगा आपका लॉन्ग क्वेश्चन, ठीक है, एक लॉन्ग क्वेश्चन टाइप के क्वेश्चन आएंगे, और एक आपका शॉर्ट आएगा, एक आका आपका जो आएगा मीडियम आएगा। तो थ्री टाइप्स के क्वेश्चंस आएंगे, नंबर के अकॉर्डिंग आपको आंसर करना है। तो इसमें हम देख लेते हैं द कंटेम Component of the internal assessment in each theory paper of 100 marks will be as under. Subject based presentation आपके 5 मार्क्स की है और सब्जेक्ट बेस्ड असाइनमेंट जो होंगे आपके वो भी 5 मार्क्स के रहेंगे। जैसा कि मैंने बताया था आपको वीडियो के थ्रू कि आपके जो ये मार्क्स 5 5 के रहेंगे पर सब्जेक्ट पर प्रैक्टिकल का, वो आपका जो है कॉलेज देगी, बाकी जो मार्क्स रहेंगे आपके 20 वो आपका यूनिवर्सिटी देगी। तो इसमें इसीलिए बेस से दिया हुआ है कि 10 मार्क्स का आपका इंटरनल टेस्ट रहेगा। बाकी है आपका जो थ्योरी है, मार्क्स जो रहेंगे 50 के रहेंगे, उसका भी आपको कंडक्ट करना होगा। ठीक है, आपके पेपर का पैटर्न देख लेते हैं। आपके जो the format for the marking scheme for question paper in theory course maximum जो होगा आपका 80 का रहेगा। जैसा कि बताया था कि 100 मार्क्स का रहता है, तो 100 में आपके जो मार्क्स हो जाएंगे 20, 20 के जो मार्क्स रहेंगे बी, अ, बी एड का जो है आपका bEd first year का, तो उसमें आपका जो रहेगा 20 मार्क्स का जो रहेगा आपका प्रैक्टिकल रहेगा, जिसमें से 5 मार्क्स आपके इन्व-, जो कॉलेज देगी और 15 मार्क्स आपके कौन देगा, वो यूनिवर्सिटी देगी। तो इसमें आपके जो मार्क्स रहेंगे, इसमें जो आपका मार्क्स रहेगा, इसमें आपके 80 मार्क्स के क्वेश्चन रिटर्न वाले आएंगे, जिसमें से आपका क्वेश्चन जो रहेगा 3 क्वेश्चन रहेंगे लॉन्ग वाले, जो 3 क्वेश्चन आपके दिए हुए हैं ये आपके, ठीक है। तो ये जो 3 क्वेश्चन दिए ये लॉन्ग क्वेश्चन जो होंगे 60 60 मार्क्स के 3 क्वेश्चन आएंगे, इस तरीके से आपके 48 हो जाएंगे लॉन्ग क्वेश्चन। तो 3 क्वेश्चन आपको लॉन्ग करने हैं। क्वेश्चन ऑप्शन, अ, और करके आ सकता है, ए करें या बी करें, सी करें या डी करें, इस तरीके से क्वेश्चन इसका पैटर्न रहता है कि ए बी करके दो दे देते हैं क्वेश्चन, जिसमें से आपको एक करना होता है। तो इसी तरीके से आपके जो क्वेश्चन रहेंगे 6 क्वेश्चन रहेंगे, जिसमें से आपको 3 क्वेश्चन करने होंगे, ठीक है। और नेक्स्ट आपका सेक्शन बी में रहेगा, तो 8 क्वेश्चन रहेंगे आपके। देखिए out of 4 out of 8 questions, आपको 8 क्वेश्चन में से कितना करना है, 4 करना है। 4 4 मार्क्स के रहेंगे, तो एक क्वेश्चन पर आपका रहेगा 4 मार्क्स का। इस तरीके से आपके हो जाएंगे 60 मार्क्स के, ठीक है। 60 मार्क्स के आपके, हम्म, मतलब मीडियम शॉर्ट रहेगा, ये लॉन्ग रहेगा, उससे थोड़ा शॉर्ट ये है। फिर वेरी शॉर्ट जो रहेंगे आपके, उसमें से आपको 10 में से 8 करने हैं, ठीक है। वेरी शॉर्ट में आपको क्या करना है, 10 में से 8 क्वेश्चन करने हैं। इसका मतलब आपको पर, जो स्टडी करनी है, पढ़ाई करनी है, कंपलसरी करनी है और अच्छे से करनी है। तो हम शॉर्ट जो क्वेश्चन है वो मैं कंटिन्यू लेके आती रहूँगी इस चैनल पे, जिससे हमारे जो शॉर्ट के अकॉर्डिंग आप लॉन्ग को भी कर सकते हो और जो आपका मीडियम रहता है वो भी आप कर सकते हो। तो ये क्वेश्चन आप ईजिली कर सकते हो यदि आपको शॉर्ट क्वेश्चन कंटेंट जो है अच्छे से आता है।
ठीक है? तो हम इस फोकस करेंगे, शॉर्ट वाले पे, मीडियम पे भी करेंगे, लॉन्ग वाले भी हम लेके आएँगे, लेकिन उसकी जो थ्योरी रहेगी वो आपकी कहने का मतलब ये है जिससे आपका कंटेंट अच्छे से प्रोवाइड हो सके। ऐसे ऐसे क्वेश्चन जो बहुत ही कंपलसरी होंगे वो मैं लेके आऊँगी, ठीक है? तो इस तरीके से आपका हो गया। ये इसमें कि आपको एट करने होंगे, टू टू मार्क्स के रहेंगे तो सिक्सटीन हो जाएगा। इस तरीके से आपका एट्टी मार्क्स का कंप्लीट हो जाएगा ये questionspaper, ठीक है? मैंने बता दिया कि आपको जो क्वेश्चन का पैटर्न है वो कैसा रहेगा। तो इसमें से आपको जो थ्री क्वेश्चन है सिक्स आएंगे, थ्री करने हैं लॉन्ग में, और जिस हिसाब से नंबर दिए हैं उस हिसाब से पेजेस में आपको जो आंसर है काफ़ी अच्छे से लिखना है। काफ़ी पेज को जितना पेज आपका डिमांड इसमें कि इस नंबर की हो उस हिसाब से आप आंसर भी मेंशन करेंगे। ये नहीं कि आपका सिक्सटीन मार्क्स का है और आपने पेज टू ही पेज में आपके थ्री या ढाई या बच्चे करते हैं थ्री पेज में या थ्री में या ढाई में या आपने सिक्सटीन मार्क्स का क्वेश्चन राइट कर दिया, तो ऐसे में आपका मार्क्स जो है नहीं मिलेंगे। इसलिए जिस हिसाब से क्वेश्चन हो, नंबर आगे दिए हों, उस हिसाब से उसका आंसर लिखिएगा। और टू का भी है, ये नहीं कि अब टू मार्क्स का है क्वेश्चन आपने उसे क्या किया दो पेज में भर रहे हो या एक पेज पूरा भर रहे हो, दू, दूसरा भी ढाई या डेढ़ पेज का यूज़ कर रहे हो, तो ये ऐसा नहीं करना है। दो मार्क्स का है, जितना पूछा जा रहा है आप उतना ही लिखिए। सेकंड पेपर आपका जो है, जो सेक्शन बी है, इसमें आपका फोर मार्क्स का है, इस हिसाब से एक पेज जो है इनफ है। एक एक पेज में आप डेढ़ पेज में करते हो तो फोर नंबर का काफ़ी है, ठीक है। ऐसे तो हाफ पेज में ही इनफ है यदि आप कंटेंट काफ़ी अच्छा आपने लिखा है तो, जो पूछा जाए वही लिखिए, ठीक है। अब हम देख लेते हैं सेकेंड ईयर का क्या है। सेकेंड ईयर का आपके फॉर्मेट में दिया हुआ है फोर्टी मार्क्स का, वो हमारा एट्टी मार्क्स का था। जो bEd first year था उसका जो पेपर का पैटर्न था सेम ऐसा ही है, लेकिन मार्क्स में चेंजिंग है। इसमें आपका फोर्टी मार्क्स का रहेगा, उसका आपका कितना का था, फिर एट्टी का था, ये आपका फोर्टी का है। फोर्टी में आपका इसमें टेन के जो है प्रैक्टिकल में चले गए, उसके ट्वेंटी हमारे प्रैक्टिकल में गए थे। तो इसका पैटर्न भी उसी तरीके से, इसमें क्वेश्चन जो है आपके टू क्वेश्चन करने हैं, चॉइस जो है आपकी है, इसमें आपको इंटरनल चॉइस है आपके टू क्वेश्चन की, तो two question of twelve marks, two question आपको ट्वेल्व मार्क्स के करने हैं, ठीक है। आपका दो क्वेश्चन जो रहेगा ट्वेल्व मार्क्स का वन वन रहेगा। तो आपका लॉन्ग क्वेश्चन इसमें कितने का बन रहा है, जो लॉन्ग क्वेश्चन है आपका ट्वेल्व मार्क्स का बन रहा है। फर्स्ट में आपका सिक्सटीन का था, इसमें ट्वेल्व का है सेकेंड ईयर का, ठीक है। और आगे आपका है सेकंड जो सेक्शन है, इसमें आपको कितने को, इसमें आपको पहले में आप टू कर रहे थे क्वेश्चन थ्री, अब इसमें सेकंड ईयर में आपको टू क्वेश्चन करने हैं, ट्वेल्व मार्क्स के हैं, ठीक है। आगे आपका ये जो मार्क्स है इसमें दिया हुआ है टू आउट ऑफ फोर, तो फोर करने हैं। देखिए फोर मार्क्स के आपके कितने हैं? टू क्वेश्चन फोर मार्क्स के, तो आपको कितने करने हैं? टू क्वेश्चन करने हैं इसमें। थर्ड सेक्शन में क्या है आपके? सिक्स क्वेश्चन दिए हैं और आपको कितने करने हैं? फोर क्वेश्चन करने हैं। इसमें कितने करने हैं? फोर। और ये कितने के हैं? ये टू मार्क्स के हैं। टू मार्क्स के फोर क्वेश्चन करने हैं और आपके फोर मार्क्स के टू क्वेश्चन करने हैं और आपका लॉन्ग क्वेश्चन जो है आपका टू क्वेश्चन करना है। इस तरीके से इसके सिक्स क्वेश्चन आपको कंप्लीट करने हैं। ठीक है, आपका नंबर किस तरीके से इसमें ऐड है हम बता दे रहे हैं। जो लॉन्ग क्वेश्चन है टू टू के हो, टू क्वेश्चन हो गए आपके ट्वेंटी फोर के। ठीक है, और शॉर्ट क्वेश्चन जो फोर मार्क्स के हो गया वो एट नंबर का हो गया। ठीक है, ये हमारे कितने हो गए? थर्टी क्वेश्चन हो गए। अब यहाँ पे आपका क्या है? टू क्वेश्चन है। ठीक है, तो यहाँ पे आपका टू क्वेश्चन है, तो ये कितना, कितने का हो जाएगा आपका? तो ये आपका थर्टी फोर्टी हो जाएंगे टोटल। ठीक है, एट, एट कितना हुआ? सिक्सटीन, और ट्वेंटी फोर हो गया आपका फोर्टी। तो इस तरीके से आपके क्वेश्चन के आंसर आपको इसमें करने हैं। ठीक है, तो इस तरीके से क्वेश्चन का पैटर्न रहेगा। आपको क्वेश्चन जैसे कि मैंने बताया मार्क्स दिए हुए हैं, उसी हिसाब से आपको करने हैं। और शॉर्ट क्वेश्चन आपको जो फर्स्ट ईयर का उसमें तैयार करना है, सेकंड ईयर में अभी आपको इसी तरीके से करना है। कंटेंट आपके माइंड में जितना अच्छा रहेगा, जितना तैयार करेंगे उतने अच्छे क्वेश्चंस के आंसर आप लिख सकेंगे। तो चैनल से कंटिन्यू जुड़े रहें और कोई क्वेरी रह जाती है तो कमेंट बॉक्स में मेंशन कर सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलते हैं। Thanks for watch.